नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, ये जो वीडियो है, मैं इसमें ये बताऊंगा कि आपको kosi की जो लाइफलाइन थी एन एच है एक सौ छः और एक सौ सात, जिसका निर्माण जो है सो मंत्रालय को चार बार एक्सटेंशन किया गया है। saharsa से पाँच दिन पहले जो है सो इसमें न्यूज़ आई थी। kosi की लाइफलाइन एन एच एक सौ छः और एक सौ सात निर्माण को मंत्रालय से चार बार एक्सटेंशन दे दिया गया है। संसद में सांसद दिनेश चंद्र यादव kosi क्षेत्र के लिए जो है सो ये बताया गया था। kosi क्षेत्र की दो महत्वपूर्ण लाइफलाइन सड़क के जो है सो एन एच एक सौ सात और एक सौ छः के निर्माण में देश की दो बड़ी एजेंसी ने नौ साल का समय बर्बाद कर दिया है। निर्माण की रफ्तार इतनी धीमी है कि इसे पूरा होने में और एक दशक लग जाएगा। यह दोनों महत्वपूर्ण एन एच kosi प्रमंडल के दो जिले saharsa और मधेपुरा के साथ भारत नेपाल सीमा को वीरपुर तक जोड़ती है। यानी दोनों एन एच का जो निर्माण अधूरा रहने से जो है saharsa और मधेपुरा जिला का राज्य के अन्य जिलों से आज तक सीधा सीधा संपर्क नहीं बन पा रहा है। सड़क निर्माण एजेंसी जे डी सी एल और गैमन इंडिया ने साजिश के तहत दोनों एन एच का काम बाधित कर केंद्रीय सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्रालय से बार बार एस्टीमेट रिवाइज करने में कामयाबी रहती है। हाल यह है कि दोनों सड़क पर हर वक्त धूल उड़ती रहती है। सड़क के मामले में अलग थलग पड़े saharsa और मधेपुरा के विकास से जुड़ी इस परियोजना को पूरा करने में केंद्रीय राजमार्ग मंत्रालय की खास दिलचस्पी नहीं है, न ही इनकी मॉनिटरिंग की जाती है। सड़क निर्माण को चार बार जो है सो एक्सटेंशन मिल चुका है। सड़क निर्माण को चार बार एक्सटेंशन मिलने से इसलिए निर्माण में देरी हो रही है। महेशखूंट से saharsa मधेपुरा होते पूर्णिया को जोड़ने वाली एक सौ अठहत्तर किलोमीटर एन एच एक सौ सात निर्माण का जिम्मा गैमन इंडिया और जे डी सी एल को दो हिस्सों में दिया गया है। पूर्णिया से मधेपुरा तक करीब नब्बे किलोमीटर में गैमन इंडिया और महेशखूंट से saharsa मधेपुरा सीमा तक करीब नब्बे किलोमीटर भाग का निर्माण जे डी सी एल कंपनी कर रहा है। आश्चर्यजनक तथ्य यह है कि निर्माण क्षेत्र से जुड़ी देश की दो बड़ी एजेंसी kosi की इस परियोजना की पेटी कॉन्ट्रैक्टर के माध्यम से लोकल ठेकेदार से करवा रहा है। इस कारण परियोजना का काम कभी रफ्तार ही नहीं पकड़ पाई, जिस कारण दो साल के अंदर परियोजना पूरा करने की बात कही गई थी। दोनों एजेंसी ने अपनी एग्रीमेंट में दो साल के अंदर परियोजना पूरा करने की बात कही है। तेरह सौ अस्सी करोड़ इस परियोजना एन एच एक सौ सात का शिलान्यास शिलान्यास खुद प्रधानमंत्री ने अक्टूबर दो हज़ार सत्रह में किया, जिससे दो हज़ार उन्नीस में पूरा कर देना चाहिए था। अभी भी महेशखूंट से saharsa की बात तो दूर, saharsa से मात्र अठारह किलोमीटर की सड़क भी नहीं बन पाई है।
एन एच एक सौ छः और एक सौ सात के निर्माण में लगातार हो रही देरी का मामला गुरुवार को संसद में उठा था। मधेपुरा के सांसद दिनेश चंद्र यादव ने स्पष्ट कहा कि अगर निर्माण में यही रफ्तार रही तो आने वाले एक दशक में भी दोनों सड़क कोसी में नहीं बन पाएंगे। मधेपुरा संसदीय क्षेत्र से एन एच एक सौ सात और एक सौ छः का एक सौ छः गुजरता है। नौ साल पहले एन एच एक सौ छः में वीरपुर से उदा किशुनगंज तक काम शुरू किया गया। एन एच एक सौ सात में पाँच वर्ष पहले काम शुरू किया गया। एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि दो साल के अंदर काम कर, उस वो काम करके देना था, लेकिन अब तक काम पूरा नहीं किया गया। तो दोस्तों ये थी हमारी इस वीडियो की कुछ न्यू अपडेट। तो फिर मिलेंगे हम आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।